दोस्तों, आपको इस वीडियो के जरिये एक स्वस्त एवं खुशाल जीने के लिए शरीर की सफाई एवं रिजिवनेशन का महत्वस समझाते हैं आयुरवेद के अनुसार, देनिक के नित्यक्रिया, जैसे दंत मंजन, स्नान इत्यादी के साथ साथ शरीर पर उचित तैल का इस्तमाल बहुत लाभकारी होता है जैसे की तनी होई मान स्पेशियों को धीला करना, खून के प्रवहा को बढ़ाना, शरीर से गंदगी बाहर निकालना और मूर तथा नई उर्जा का स्थन चरण होना विभन्न बिमारियों एवं विकारों को ठीक करने के लिए आयरुवेद में ओशधियत तैल का उपयोग किया जाता है तैल ये चुकित्सा पध्धती का उद्ध्योग बहुत बड़ा है एवं इसका आकलन करोड रुपयों का है इन थेरपी का उपयोग इतना ज्यादा है कि आप पूरे देश में अपने आसपास तथा कई बड़े होटलों में आयरुवेदिक थेरपी सेंटर को देखते हैं ओके मुझे भी अपने शरीर के सभी अंगों को घर बैठे ही स्वच एवं रिजुवनेट करने के लिए एक आयरुवेदिक तैलर चाहिए तो क्या ऐसा कोई ब्रैंड है जो कि मेरी मदद कर सके एलिमेंट्स वेलनेस ने स्वच्छता एवं रिजुवनेशन के लिए प्रयोग किये जाने वाले कई आयरुवेदिक प्रक्रियाओं का अध्यान किया और उसमें एक पावरफुल प्रोसेस का समावेश करके आपके लिए लाया है एलिमेंट्स वेलनेस चंपी चैंपियन तैलर ऐसा क्या है इस प्रड़क्ट में जो इसको इतना स्पेशल बनाता है इसमें बहुत सावधानी से चुने हुए हर्ब्स हैं जो बाल, खाल और गाल पर अच्छा परिनाम देता है ये एक विशेश तैल पाक विधी द्वारा बनाया जाता है इस प्रड़क्ट में कई हर्ब्स और सामग्रियों की शक्तियां भरी हुई हैं जैसे की बाला, कुल्ठा, कंतकारी, मंजिष्ठा, टी ट्री तैल और निमबा तैल के साथ माशा और तिल तैल का मिश्रण, द्वाक और तेजबत्र तैल पाक विधी आयुर्वेद के भेशच कल्पना पर आधारित स्लो कुकिंग है इस प्रक्रिया में कुछ हर्प्स के पेस्ट, काढ़ा एवं तैल को धीरे-धीरे गर्म और ठंडा किया जाता है हर्प्स को पानी में गर्म किया जाता है, बाद में इसको इकठा करके और साफ करने के बाद क्वाथ मिलता है Herbs powder को दूद्ध के साथ मिला कर एक paste बनाया जाता है और उसको एक पोटली में बांध दिया जाता है इस क्वाथ और पोटली को गर्म तैल में मिलाया जाता है और पकाया जाता है तकि सारा पानी निकल जाए और एक अच्छा product जिसमें Herbs का समावेश होता है निकल कराता है जैसे कि मानस्पेशियों को मजबूत करना, बाल की खाल को स्वस्थ रखना एवं जड़ते हुए बालों को रोखना, रक्तसंचरन बढ़ाना, एंटी बैक्टीरियल एवं एंटी डैंडर्फ का काम करना, एंटी ऑक्सिडेंट एक्षिन, एंटी इंफेक्टिव प्रॉपर आहिस्ता आहिस्ता, इसे अपने शरीर पर मलें, एवं सम्वेदनशील तथा दर्द वाली जगा पर ज्यादा ध्यान दें, हलके गर्म पानी के साथ स्नान करें, तथा तैल निकालने के लिए हौस ग्राम एवं ग्रीन ग्राम पावडर का इस्तेमाल करें, साबुन का इस्ते पी में है बड़े बड़े गुण